आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल oraon TV JH में। और आज की क्लास में मैं आप लोगों को स्टोरी करवाने वाली हूँ। यानी कि कुछ दिनों पहले मैं आप लोगों को स्टोरी करवाई थी, आप लोग को याद ही होगा, उसका पार्ट 1 था वो। और आज मैं ये लास्ट पार्ट करवाने वाली हूँ, उसका पार्ट 2, ठीक है। तो वो स्टोरी क्या थी मैं आप लोगों को फिर भी थोड़ा सा बता देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे भी होते हैं जो उसे नहीं देखे होंगे, तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। हुआ ये था कि राजू एक लड़का था जो कि रांची से घूमने गया हुआ था netharhat पहाड़ पे, और घूमते घूमते उसे शाम हो गया था। और फिर वो मतलब कि उसे वापस आने के लिए, मतलब रांची जाने के लिए उसके लिए कोई साधन नहीं था, तो इसी वजह से वो मतलब वहाँ पर भटक रहा था। और इतने में उसे सोनू नाम का एक लड़का मिल जाता है जो उसे अपने घर लेके चला गया था, जहाँ पर वो मतलब कि उसकी फैमिली से मिला, मतलब राजू सोनू की फैमिली से मिला। और फिर वहाँ पर खाना खाने के लिए उसके फैमिली वाले ने कहा और वो हाथ धोआने के लिए बाहर की तरफ गया था, जहाँ पर उसे एक आवाज़ सुनाई दी थी। तो हम उस स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो पिछले स्टोरी में औरत एक थी जिसे उसने देखा था, मतलब उसकी मतलब कि परछाई जैसे देखी थी। तो राजू बहुत ज़्यादा सहम गया था, डर गया था, और उसने उस औरत से पूछा कि नीन ने तलदी, यानी कि आप कौन हैं। उस औरत ने जवाब नहीं दिया और वो उल्टा ही हंसने लगी, ही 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 ही, ऐसे हंसने लगी। उसके बाद उस औरत ने उससे क्वेश्चन किया कि नीन ने तलदय, यानी कि तुम कौन हो। इस पर राजू ने अपने बारे में मतलब कि बताया कि मेरा नाम राजू है और मेरे साथ ऐसे ऐसा कुछ हुआ है जिसकी वजह से मैं यहाँ पर आ गया हूँ। तो उतने देर आराम से वो लेडी सुनती रही उसकी स्टोरी, राजू की स्टोरी जो भी उसने बताया। उसके बाद वो अचानक से बोली कि नीन इस्ते बोंगा कला, यानी कि तुम यहाँ से भाग जाओ। अब अचानक से कोई आपको कहे कि तुम यहाँ से भाग जाओ, तो एक बार के लिए तो कोई भी सोच में पड़ जाएगा कि उसने ऐसा क्यों बोला। तो अब इसी बात को राजू सोच रहा था कि ऐसा वो क्यों बोल रही है। तो उसने उसे बोला कि, तो राजू ने उस लेडी से पूछा कि इंदर गे बोंगोन, यानी कि क्यों भागूंगा। कोई तो रीज़न होना चाहिए ना उसके पास कि मतलब कि वो क्यों भागने के लिए बोल रही है। तो इसीलिए वो जानना चाहता था कि वो क्यों बोल रही है। तो इसलिए उसने पूछा कि इंदर गे बोंगोन, यानी कि क्यों भागूंगा। लेकिन वो औरत बहुत ज़्यादा रहस्यमय थी। अभी तक बताया था क्या उसने कुछ जो आगे बताएगी। तो उस लेडी ने जवाब दिया कि दौर इयंती कला, यानी कि ठीक है तब जाओ। इतना बोल के फिर से वो हंसने लगी, ही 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 ही, फिर से हंसते हंसते वो चली गई, ठीक है। उसके बाद राजू ने क्या किया, वो अपना हाथ धोने के लिए गया, उसके बाद रसोई में गया, फिर मज़े से खाना खाने लगा और उसने तारीफ भी की खाना बनाने वाले की। राजू ने तारीफ में कहा कि मंडी अमखी अजम इम्बाराचा, यानी कि भात सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट था, बहुत अच्छा बना हुआ था।
उसके बाद राजू सोने के लिए चला गया, ठीक है। तो उसे सोने के लिए जो कमरा दिया गया था वो घर से बाहर था, और जहाँ वो सोया हुआ था, मतलब कि जहाँ पर उसका बिस्तर लगा हुआ था, वहाँ पर बहुत सारे चूहे थे। जब रात को वो सो गया तो बिल्ली चूहों को पकड़ रही थी, जिससे आवाज़ें बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो जिससे नींद उसकी टूट गई, राजू की नींद टूट गई। राजू ने कोशिश भी की कि नींद आ जाए, लेकिन किसी भी नए जगह पर नींद जल्दी नहीं आती है, तो उसे भी नींद नहीं आ रही थी। तो इसी वजह से वो दरवाज़ा की तरफ बढ़ा, ताकि वो दरवाज़ा थोड़ा सा खोल के फ्रेश हवा ले, ठीक है, ताज़ी हवा ले। तो जब उसने दरवाज़ा खोला तो उसे रोशनी दिखाई देने लगी, ठीक है, जो कि उसी की तरफ आ रही थी। और फिर अचानक घर हिलने लगा, ठीक है, घर हिलने लगा, यानी कि एड़पा नुकरा हिलरा। और रोशनी जब थोड़ा पास आई तो उसे बहुत सारे भूत दिखे। फिर क्या था, वो चिल्लाने लगा और बिल्कुल वहाँ से भागने लगा। पूरी रात वो भागता भागता ही बिता दिया। कभी इधर भाग रहा है, कभी उधर भाग रहा है, क्योंकि अंधेरे में कोई रास्ता तो उसे दिख नहीं रहा था। बस वो भागता ही जा रहा था, भागता ही जा रहा था। और इसी तरीके से उसकी पूरी रात बीती, ठीक है। तो इसी को कुड़ुख में लिखा हुआ है, भैर माखा बुंगते बुंगते बितरा केरा, यानी कि पूरी रात भागते भागते ही बीत गई। उसके बाद सुबह हो गया, ठीक है। फिर जैसे तैसे वो बस स्टैंड पहुंचा, फिर वहाँ से वो अपने घर गया, यानी कि वो रांची चला गया। नेक्स्ट ईयर, मतलब कि अगले साल, फिर से वो उसी जगह पर वापस लौटा उन लोगों से मिलने के लिए, क्योंकि वो अचानक भागा था। क्योंकि मैंने बताया था ना, कमरा घर से बाहर दिया हुआ था, तो इसी वजह से वो अचानक ही भाग गया था, उन लोगों से मिल भी नहीं पाया था। तो इसीलिए वो अगले साल वापस लौटा। उसके बाद लेकिन जिस स्थान पर वो गया, जहाँ पर वो घर था, वहाँ पर कोई घर ही नहीं था। उसके बाद वहाँ के जो भी मतलब कि लोकल लोग थे, स्थानीय निवासी थे, उनसे वो मिला और पूछा। राजू ने पूछा कि असन ओन्टा एड़पा रहचा, यानी कि वहाँ एक घर था। तो जिससे उसने पूछा था, उसने कहा कि एका एड़पा, यानी कि कौन सा घर। और फिर उसके बाद उसने बताया कि यहाँ पर तो कोई घर ही नहीं था, ठीक है, यहाँ पर कोई भी घर नहीं है। राजू को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि एक साल पहले वो इसी जगह पर आया हुआ था, ठीक है, उस घर में बाकायदा बैठा था, अंदर गया था, वहाँ के लोगों से मिला था, खाना खाया था, उल्टा तारीफ भी की थी उसने। लेकिन अब वहाँ पर कुछ भी नहीं है, ना तो वो लोग दिख रहे हैं, ना ही वो घर दिख रहा है। तो उस आदमी ने बहुत ही प्यार से कहा कि इसन एड़पा मल्ला बाबू किर्रा कला, यानी कि यहाँ घर नहीं है बाबू, लौट जाओ। राजू को कुछ समझ नहीं आया, बेचारा अपना सिर खुजाता रह गया। लेकिन जो भी था, वहाँ पर कोई घर नहीं था, ठीक है। वहाँ पर ना तो ये पता चला कि वो बूढ़ी औरत कौन थी, या फिर वहाँ के जो भी जिनसे वो मिला था, ना तो उसके बारे में किसी को पता था, ना ही उस घर के बारे में किसी को पता था। तो ये कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है।
और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और अगर आप लोग हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाए। और हमारे चैनल को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.